उत्तर प्रदेश में विधानसवा चुनाव का बिगुल बच चुका है। पुलिस और प्रशास्निक अधिकारियों ने आज कलेक्ट्येड परिसर में नमांकन की तयारीयों का जाएज़ा लिया। इस दोरान एडियेम सिटी आलोक कुमार ने कहा कि नमांकन कराने के लिए प्रत्याशी के साथ सिर्फ दो लोग ही आ सकेंगे। रत्याशी के साथ उनके वाहन को नहीं आने दिया जाएगा जिसके लिए बैरिकेडिंग का काम पूरा हो चुका है उन्होंने कहा कि किस जनवरी से नमांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी जो कि सुबह 11 बजे से 3 बजे तक चलेगी जिसकी कलेक्ट्रेट परिसर में सभी तय लोग आएंगे और उनकी गाड़ियां भी नहीं आनी है फोर्विलर्स भी नहीं आने है तो उसी की बैरिकेटिंग के लिए हम लोग देख रहे थे बैरिकेटिंग लगवा कम्प्लीट कर चुके हैं यहीं चल्दा है तो नमांकर कल से शुरू है 21 से चालू है कल से नमांकर ह आमरा चलू ही गार बड़ से लेकर तीम बैटिंगा